साथियों, रामचरित मानस में एक चौपाई है। साथियों, रामचरित मानस में एक चौपाई है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है कि भगवान राम किसी का व्यक्तित्व समझाते हुए कहते हैं, झूठई लेना, झूठई देना, झूठई भोजन, झूठ चबेना। यानी कुछ लोग झूठ ही स्वीकार करते हैं, झूठ ही दूसरों को देते हैं, झूठ का ही भोजन करते हैं और झूठ ही चबाते रहते हैं। कुछ लोगों ने इन्हीं पंक्तियों को अपने जीवन का मूल मंत्र बना दिया है और इसलिए ऐसे लोगों के लिए देश का रक्षा मंत्रालय भी झूठा है, देश की रक्षा मंत्री भी झूठी है, भारतीय वायुसेना के अफसर भी झूठे हैं, फ्रांस की सरकार भी झूठी है। अब तो उन्हें देश की सर्वोच्च अदालत भी झूठी लगने लगी है। लेकिन साथियों, लेकिन साथियों, सच को श्रृंगार की जरूरत होती नहीं है। सच को श्रृंगार की जरूरत नहीं होती और झूठ चाहे जितना भी बोला जाए उसमें जान नहीं होती है। लेकिन हमारे यहां बहुत बड़ी बात कही गई है कि जयेत सत्येन चानृतम, यानी झूठ बोलने की प्रवृत्ति पर सत्यवादिता से ही विजय प्राप्त होती है। मैं देशवासियों से स्पष्ट कहना चाहता हूं कि कांग्रेस सरकारों का इतिहास, सेनाओं के प्रति कांग्रेस का रवैया क्या रहा, ये देश कभी उनको माफ नहीं करेगा, देश कभी उसे भूलेगा नहीं।